देश में जब होली का त्योहार मनाया जा रहा था तो वहीं दूसरी ओर मध्य प्रदेश की राजनीति में बड़ा फेरबदल हो गया। कांग्रेस के दिग्गज नेताओं में शुमार रहे jyotiraditya scindia ने बुधवार को भाजपा की सदस्यता ग्रहण कर ली। उन्होंने मंगलवार को भाजपा में शामिल होने के दौरान कांग्रेस से अपनी नाराजगी के कारण स्पष्ट किए। भाजपा मुख्यालय में पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा की मौजूदगी में पार्टी की सदस्यता ग्रहण करने के बाद सिंधिया ने कहा कि अब कांग्रेस पहले जैसी नहीं रही। सिंधिया ने पहला कारण बताते हुए कहा कि कांग्रेस में जड़ता की स्थिति है। मुख्यमंत्री Kamal Nath का नाम लिए बगैर उन्होंने सरकार पर जमकर निशाना साधा। सिंधिया ने प्रधानमंत्री narendra modi के व्यक्तित्व को भी भाजपा में आने के पीछे का कारण बताया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में भारत का भविष्य सुरक्षित है।
उत्सुक हूँ नड्डा जी के साथ साथ हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में हमारे प्रधानमंत्री जी narendra modi जी के दिखाए हुए रास्ते पर, हमारे गृह मंत्री amit shah जी पूर्व अध्यक्ष के दिखाए हुए रास्ते पर और हजारों सैकड़ों करोड़ों bhartiya janta party के कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर जनसेवा और देश के विकास में योगदान का अवसर मुझे मिलेगा, इसके लिए मैं कृतज्ञ हूँ।
इससे पहले भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने सिंधिया को परिवार का सदस्य बताते हुए कहा कि राजमाता विजया राजे सिंधिया के पौत्र के आने से खुशी हुई है। नड्डा ने कहा कि आज राजमाता सिंधिया को याद कर रहा हूं। भारतीय जनसंघ और भाजपा की स्थापना से लेकर विचारधारा बढ़ाने में राजमाता का योगदान रहा है। वे हमारे लिए आदर्श रही हैं।
ज्योतिरादित्य जी का आना, इनके अपने अपना स्थान और अपना नेतृत्व और अपनी नेतृत्व की प्रखरता, उन सबसे हम वाकिफ हैं, लेकिन हमारे लिए आना इनका इस विचारधारा में हम मानते हैं कि ये परिवार के सदस्य हैं और परिवार के सदस्य में वो शामिल हो रहे हैं, अपने परिवार में शामिल हो रहे हैं, इसलिए मैं उनका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ और स्वागत करता हूँ। आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, इसलिए मैं इनको यह विश्वास देता हूँ कि आपको bhartiya janta party में मुख्य धारा में काम करने का सौभाग्य मिलेगा।
उल्लेखनीय है कि कांग्रेस में सिंधिया की गिनती राहुल के सबसे करीबी नेताओं में होती थी। उनके प्रियंका से भी अच्छे संबंध रहे हैं। सिंधिया जिस समय Delhi में भाजपा कार्यालय पहुंचकर सदस्यता ले रहे थे, उसी समय समर्थक विधायकों ने वीडियो संदेश जारी कर कहा कि कुछ भी हो जाए वे सिंधिया के साथ नहीं छोड़ेंगे और सिंधिया के साथ ही रहेंगे। उन्नीस विधायक जो सिंधिया के समर्थक माने जाते हैं वो बेंगलुरु में बताए जा रहे हैं। ये सभी मंगलवार को ही अपने इस्तीफे विधानसभा अध्यक्ष को भेज चुके हैं।
इसके बाद मध्य प्रदेश की Kamal Nath सरकार अल्पमत में नजर आती हुई दिख रही है। Delhi से अजीत कुमार की रिपोर्ट, Hamwatan TV.